जोहार दोस्तों, आप सभी को फिर से एक बार Johar exam में स्वागत है। सब लोग कैसे हैं? मेरे ख्याल से अच्छे होंगे, अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर रहे होंगे। दोस्तों रोजाना की तरह मैं फिर से आप लोगों के लिए साइकोलॉजी का एमसीक्यू लेके आए हैं, जो कि दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला, ठीक है। और दोस्तों ये आप लोग आगामी आने वाली Jharkhand Mahila Supervisor के एग्जामिनेशन में आप लोग का यहाँ से आप लोग प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग टोटल बीस यूनिट साइकोलॉजी का कर चुके हैं, ठीक है, और हम लोग इक्कीसवां आज करने वाले हैं, ठीक है। तो वो सबको आप लोग वीडियो नहीं देखेंगे तो आप लोग का इस वीडियो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, उसका लिंक दे देंगे, वहाँ से आप लोग जाके देख सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों एग्जामिनेशन की बात करते हैं दोस्तों, एग्जामिनेशन आप लोग का August मंथ में होगा, ठीक है। तो जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे आप लोग और तैयारी में लग जाइए, ठीक है। कभी भी आप लोग का नोटिफिकेशन और जेएसएससी के द्वारा आप लोग का आ जाएगा, ठीक है। तो फिर बोलिएगा कि नहीं कि समय नहीं मिला, ठीक है। आप लोग को समय दिया जा रहा है ताकि तैयारी कीजिए। कोई जीवन में जो भी चीज़ होता है अच्छे के लिए होता है, ठीक है। बस उसको पॉजिटिव तरीके से सोचने का आवश्यकता है। नेगेटिव करने के लिए तो सोचने, नेगेटिव सोचिएगा फिर नेगेटिव ही आपका दिमाग में चलते रहेगा। इसलिए कोई भी चीज़ को पॉजिटिव लेना है, नेगेटिव नहीं लेना है। जीवन का खुश रहने का एक ही उपाय है, पॉजिटिव सोचिए, ठीक है। एकदम नेगेटिव को इग्नोर कर दीजिए, ठीक है। तो हमेशा जीवन में खुश रहिएगा और सफलता भी आसानी से प्राप्त हो जाएगा। तो चलिए हम लोग एक एक करके हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए आज के हम लोग को फर्स्ट नंबर प्रश्न है, विद्यालय किस प्रकार शिक्षार्थियों की समाजीकरण में मदद करता है? केवल शिक्षा के माध्यम से, खेल कूद और अन्य सह पाठ्यक्रम गतिविधियों के माध्यम से, सांस्कृतिक कार्यक्रमों के माध्यम से, या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि शिक्षा के माध्यम से भी, है ना, खेल कूद और अन्य पाठ्यक्रम के माध्यम से भी समाजीकरण मदद करता है, सांस्कृतिक कार्यक्रमों में भी मदद करता है। इस हिसाब से हम लोग का डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग दिया हुआ है, विद्यालय के सबसे महत्वपूर्ण समाजीकरण का कार्य कौन सा है? शैक्षिक उपलब्धि, नैतिक मूल्य देना, सामाजिक मान्यताओं का प्रचार या उपरोक्त सभी। तो इस प्रश्न के आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि आ, क्या हो जाएगा आप लोग का, देखिए अरे तो इसका जो राइट आंसर हम लोग का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न का हम लोग बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोग का है, कौन सा तत्व समाजीकरण के लिए सबसे अधिक प्रभावी होता है? पाठ्यक्रम, शिक्षा का व्यक्तित्व, पाठ्य पुस्तक या फिर खेल। बताइए कौन सा तत्व समाजीकरण के लिए सबसे अधिक प्रभावी होता है? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। शिक्षक का व्यक्तित्व। देखिए शिक्षक का व्यक्तित्व सही नहीं रहेगा, उसका व्यवहार सही नहीं रहेगा तो वो बच्चा पे बहुत बड़ा इफेक्ट करेगा। शिक्षक का व्यवहार अच्छा रहेगा, उसका व्यक्तित्व अच्छा रहेगा तो वो गुण छात्र में भी जाएगा, छात्र में जाएगा तो वो अच्छे एक आदमी बनेगा, है ना। इसलिए हम लोग का बी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देखिए, विद्यालय में समूह कार्य क्यों महत्वपूर्ण है? छात्रों का अनुशासन सिखाने के लिए, सामूहिकता और सहयोग का विकास करने के लिए, शारीरिक विकास के लिए या फिर व्यक्तिगत विकास के लिए। तो विद्यालय में समूह कार्य क्यों महत्वपूर्ण है? तो देखिए, सामूहिकता और सहयोग के विकास के लिए, ठीक है। इसीलिए हम लोग को बी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल राइट होना चाहिए, होगा ही, है ना। देखिए, शिक्षार्थियों को समाजीकरण किस प्रकार से मूल्यांकन किया जा सकता है? उनकी शैक्षिक उपलब्धियों से, उनकी सामाजिक सहभागिता से, उनकी नैतिक समझ से, इसका या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है आप लोग का, देखिए नेक्स्ट प्रश्न दिया हुआ है छः नंबर में, विद्यालय में सह पाठ्यक्रम गतिविधियां किस प्रकार सहायक होती है? केवल शारीरिक विकास में, केवल मानसिक विकास में, सामाजिक कौशल के विकास या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए विद्यालय में सहपाठ्यक्रम गतिविधियां, ये आप लोग का आ, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि शारीरिक विकास में भी, मानसिक विकास में भी, सामाजिक कौशल में भी सहायक होती है, मदद करती है, समझे। इसलिए डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग का दिया हुआ है, नेक्स्ट प्रश्न क्या है? तो देखिए आप लोग, विद्यालय में छात्रों को नैतिक विकास के लिए कौन सी विधि सबसे अधिक प्रभावी होती है? नैतिक शिक्षा का पाठ्यक्रम, नैतिक कहानियों का अध्ययन, नैतिक मूल्य सिखाने वाले नाटक और खेल, या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, यानी कि डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। विद्यालय में छात्रों के नैतिक विकास के लिए देखिए ये विधि आप लोग का नैतिक शिक्षा पाठ्यक्रम प्रभावी रहता है, ठीक है। नैतिक कहानियों का अध्ययन भी रहता है, नैतिक मूल्य सिखाने वाले नाटक और खेल, ठीक है। इसलिए हम लोग का डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग एट नंबर में है, समाज में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए विद्यालय की क्या भूमिका होती है? बताइए। समाज में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए एक शिक्षक की क्या, सॉरी, एक विद्यालय की क्या भूमिका होती है? छात्रों को केवल शैक्षिक ज्ञान देना, या फिर नैतिक और सामाजिक मूल्य सिखाना, या फिर छात्रों को स्वतंत्रता और समानता के महत्व के बारे में सब बताना, या फिर सभी। जिसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि सभी, ठीक है। देखिए समाज में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए देखिए छात्रों को शैक्षिक ज्ञान देना बहुत ही बड़ा भूमिका रहता है। नैतिक सामाजिक मूल्य सिखाना बहुत ही ज़रूरी होता है। छात्रों को स्वतंत्रता और समानता का महत्व बताना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। इसलिए हम लोग का डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग का, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, विद्यालय के शिक्षकों का समाजीकरण में क्या योगदान होता है? बताइए, विद्यालय के शिक्षकों का समाजीकरण में क्या योगदान होता है? केवल विषय वस्तु सिखाना, नैतिक और सामाजिक शिक्षा देना, छात्रों को अनुशासन में रखना या फिर उपरोक्त सभी। तो इस प्रश्न के आंसर आप लोग का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि केवल विषय वस्तु सिखाना नहीं है, बल्कि आप लोग देखिए नैतिक और सामाजिक शिक्षा भी देना जरूरी है, छात्रों को अनुशासन में रखना भी जरूरी है, है ना। इसलिए हम लोग का डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग को दिया हुआ है, देखिए समाजीकरण की प्रक्रिया में विद्यालय किस प्रकार छात्रों के व्यक्तित्व को विकास करता है? शिक्षा के माध्यम से और सामाजिक गतिविधियों के माध्यम से या फिर दोनों। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोनों, ठीक है, यानी कि शिक्षा के माध्यम से भी, सामाजिक गतिविधियों के माध्यम से भी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोगों को दिया हुआ है किशोरावस्था, ठीक है, किशोरावस्था में सबसे प्रमुख विकासात्मक बदलाव क्या होता है? शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास या फिर सभी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आप लोग को हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, ठीक है, यानी कि देखिए किशोरावस्था में सबसे प्रमुख विकासात्मक बदलाव में से आप लोग का शारीरिक विकास उसका तेजी से होता है, है ना, मानसिक विकास तेजी से होता है, सामाजिक विकास भी तेजी से होता है, ठीक है, इसीलिए डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग को दिया हुआ है, देखिए किशोरों के मानसिक विकास में कौन सा पहलू अधिक महत्वपूर्ण है? संज्ञानात्मक विकास, नैतिक विकास, भावनात्मक विकास या फिर सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सभी, यानी कि किशोरों के मानसिक विकास में महत्वपूर्ण संज्ञानात्मक विकास, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, नैतिक विकास, ठीक है, भावनात्मक विकास, ये सब किशोरों के मानसिक विकास के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक है, इसलिए हम लोग का डी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए हम लोग को दिया हुआ है, किशोरों के सामाजिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? पारिवारिक परिवेश, साथी समूह, विद्यालय, सभी। तो देखिए किशोरों के सामाजिक विकास में देखिए ये सभी, ठीक है, ये सभी बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। पारिवारिक परिवेश, देखिए परिवार जिस तरह रहेगा, वातावरण जिस तरह उसका घर में रहे उस तरह बच्चा भी करेगा। उसके घर का आदमी चोर लुटेरा डाकू रहेंगे तो उसका बच्चा भी चोर लुटेरा डाकू ही बनेगा। उसका समूह भी, उसका फ्रेंड सर्कल भी डिपेंड करता है कि वो किस तरह का है। अगर उसका आ, साथी लोग दारू गांजा ये सब में संलिप्त है तो वो भी बच्चा एक दिन वह नहीं पी रहा है, नहीं खा रहा है वो सब, लेकिन एक दिन वो करने लगेगा। इसलिए फ्रेंड सर्कल का भी अच्छा होना ज़रूरी है और पारिवारिक परिवेश वही कि वातावरण आपका घर का भी अच्छा होना चाहिए। और विद्यालय सबसे महत्वपूर्ण है। विद्यालय भी, विद्यालय भी अच्छे माहौल रहेगा तो बच्चा अच्छे तरीके से सीखेगा, अपने फ्यूचर में कुछ अच्छा करेगा। विद्यालय में अच्छे तरह से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं दिया जाएगा तो बच्चा में भी और जो हम लोग कल्पना कर सकते हैं उच्च गुणवत्ता शिक्षा का वो नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसीलिए हम लोग का डी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट है देखिए, किशोरों में आत्म परिचय की भावना किस प्रकार विकसित होती है? समाजीकरण के माध्यम से, आत्मनिरीक्षण के माध्यम से, या फिर सी दोनों। तो देखिए किशोरों में आत्म परिचय की भावना जो होता है ये समाज में रहकर ही वो सीखता है, है ना। एक दूसरे से मिलेगा, लोगों से जान परिचय उसका बनेगा, आदमी का कैसे रहता है, खाता है, किसका रहन सहन कैसा है, कौन कैसा बोलता है, किसका व्यवहार, ये सब आपको समाजीकरण के माध्यम से ही पता चलेगा। आत्मनिरीक्षण यानी खुद के निरीक्षण के माध्यम से भी किशोरों में आत्म परिचय की भावना विकसित होती है, ठीक है। इसलिए सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट है आप लोग देखिए, किशोरावस्था में सामाजिक समूह की भूमिका क्या होती है? मतलब किशोरावस्था में सामाजिक समूह की भूमिका क्या होती है वो बताना है। अनुशासन सिखाना, आत्म परिचय विकसित करना, समाजीकरण। तो देखिए किशोरावस्था में सामाजिक समूह की भूमिका होती है, सबसे पहला अनुशासन सिखाना। देखिए कोई भी इंसान महानता महान बनता है तो वो अनुशासन के ही माध्यम से, बिना अनुशासन के माध्यम से आप जीवन में कभी भी सफलता हासिल नहीं कर पाइएगा। आत्म परिचय विकसित करना, किशोरावस्था में सामाजिक समूह की से ही आत्म परिचय विकसित होता है। अभी कुछ देर ही पहले आप लोगों को बताएं, ठीक है ना। समाजीकरण के माध्यम से और किशोरावस्था में सामाजिक समूह का विकास होता है, इसलिए डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए आप लोग का, किशोरों की संज्ञानात्मक विकास में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है बताइए। किशोरों की संज्ञानात्मक विकास में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? शिक्षण पद्धतियाँ, पारिवारिक समर्थन, साथियों का प्रभाव, उपरोक्त सभी। तो बताइए इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त सभी, ठीक है। देखिए किशोरों की संज्ञानात्मक विकास सबसे महत्वपूर्ण कारक देखिए शिक्षण पद्धति, उसका शिक्षण पद्धति कैसा है, पारिवारिक समर्थन, पारिवारिक समर्थन अच्छा रहेगा तो उसका संज्ञानात्मक विकास भी अच्छे तरीके से होगा। साथियों का प्रभाव अभी बताए थे ना कुछ देर पहले कि जिस तरह उसका आ, सर्कल रहेगा, फ्रेंड सर्कल रहेगा, उस तरह का बच्चा भी वो करेगा, ठीक है। इसीलिए डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग दिया हुआ है, किशोरों में आत्मनिर्भरता की भावना कैसे विकसित की जा सकती है बताइए। किशोरों में आत्मनिर्भरता की भावना कैसे विकसित की जा सकती है? उन्हें निर्णय लेने का अवसर देकर, उनकी आलोचना करके, केवल शिक्षा देकर। तो बताइए इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? तो उन्हें निर्णय लेने का अवसर देखिए किशोरों में आत्मनिर्भरता का भावना विकसित कर सकते हैं, है ना।
इसलिए ए नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, कोई भी किशोर अवस्था में बच्चा है उसको खुद का निर्णय लेने के लिए कहेंगे तो उसमें आत्मविश्वास जग जाएगा। वही बोल रहा आत्मनिर्भरता की भावना विकसित होगा। तो उसको कैसे विकसित होगा? तो उन्हें खुद से निर्णय लेने के लिए अवसर देने से, ठीक है। बच्चों को अगर खुद का निर्णय लेने का अवसर देंगे तो उसमें क्या होगा? आत्मविश्वास जगेगा, ठीक ना। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, किशोरों के मानसिक स्वास्थ्य के लिए कौन सी गतिविधियां महत्वपूर्ण है? बताइए, किशोरों की मानसिक स्वास्थ्य के लिए कौन सी गतिविधियां महत्वपूर्ण है? शारीरिक व्यायाम, कला और संगीत, समाज सेवा या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए, ये सभी एक किशोरा मानसिक स्वास्थ्य के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है शारीरिक व्यायाम। देखिए, प्रत्येक आदमी को, लोग को व्यायाम करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए। उससे क्या होता है, एक फुर्तीला होता है शरीर को और एक एनर्जेटिक फील होता है, ठीक है। अगर आपको बोरिंग फील हो रहा है, आपको डिप्रेशन में, टेंशन में, तो आप एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर दीजिए। उसके बाद देखिएगा कि आपको भी कभी भी आप लोग डिप्रेशन में नहीं जाइएगा, ठीक है। और मन पूरा स्वस्थ रहेगा और कभी एक्सरसाइज करने से कभी बीमार नहीं पड़ेगा, हमेशा स्वस्थ रहेगा और अच्छा फील होगा, है ना। इसलिए सभी को व्यायाम करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए। कला और संगीत में भी ध्यान देना चाहिए। कला और संगीत के माध्यम से भी हम लोग स्वस्थ रह सकते हैं। समाज सेवा करके भी, समाज सेवा कीजिए कितना आनंद मिलता है, लोगों को सेवा करके कितना आनंद मिलता है। तो क्या है, एक प्रकार का मानसिक स्वास्थ्य आपका सही रहेगा। इसलिए डी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, देखिए किशोरों में सकारात्मक आत्मसंवेदना कैसे विकसित की जा सकती है? सकारात्मक प्रतिक्रिया देकर, उच्च अपेक्षाएं रखकर, आलोचना करके या फिर सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कि सकारात्मक प्रतिक्रिया देकर किशोरों में सकारात्मक आत्मसंवेदना विकसित किया जा सकता है। नेक्स्ट है देखिए बीस नंबर में, किशोरों में नैतिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए कौन सी विधियां प्रभावी है? नैतिक शिक्षा, रोल मॉडल का प्रदर्शन, नैतिक चर्चा या फिर उपरोक्त सभी। तो बताइए इस प्रश्न के आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त सभी। देखिए किशोरों में नैतिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए देखिए आप लोग को नैतिक शिक्षा बहुत ही ज़रूरी है, रोल मॉडल का प्रदर्शन बहुत ज़रूरी है, नैतिक चर्चाएं होना बहुत ज़रूरी है, है ना। इसलिए डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, उपरोक्त सभी, यानी कि तीनों ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है, प्रतिभाशाली बच्चों की पहचान के लिए कौन सा परीक्षण सबसे उपयुक्त है? आईक्यू टेस्ट, व्यक्तिगत व्यक्तित्व परीक्षण, शारीरिक परीक्षण या फिर सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? आईक्यू टेस्ट, ठीक है, ये बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट है, प्रतिभाशाली बच्चों को कैसे प्रोत्साहित किया जा सकता है? विशेष कक्षाएं देकर, प्रतियोगिताएं देकर, उनकी रुचियों को विकास, रुचियों के अनुसार पाठ्यक्रम या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त सभी। देखिए प्रतिभाशाली बच्चों को कैसे प्रोत्साहित किया जा सकता है, तो विशेष कक्षा देकर, प्रतियोगिताएं, कंपटीशन एग्जामिनेशन करवाकर, उनके रुचियों के अनुसार पाठ्यक्रम देके, है ना, ऐसे हम लोग प्रोत्साहित कर सकते हैं प्रतिभाशाली बच्चों को। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, प्रतिभाशाली बच्चों को शिक्षा में सबसे बड़ी चुनौती क्या होती है? उपयुक्त संसाधनों की कमी, उचित शिक्षकों की कमी। देखिए सही बात है, प्रतिभाशाली बच्चों में अगर सही संसाधन नहीं देंगे, अच्छे तरीके स्टडी मटेरियल नहीं देंगे, तो वो प्रतिभाशाली का जो उसमें लक्षण है, गुण है, वो अविकसित हो जाएगा। सही शिक्षक नहीं देंगे, जैसे तैसे सड़क साफ शिक्षक को दे देंगे, तो वो शिक्षा में प्रतिभाशाली बच्चों का जो आगे बढ़ने का जिज्ञासा है वो रुक जाएगा। इसीलिए हम लोग का सी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए 24 नंबर प्रश्न में है, संदिग्ध बालकों की पहचान के लिए कौन सा परीक्षण सबसे उपयुक्त है? व्यवहार परीक्षण, संज्ञानात्मक परीक्षण, शारीरिक परीक्षण या फिर सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि व्यवहार परीक्षण। ठीक है, इससे किसी भी बालक को हम लोग पहचान सकते हैं। नेक्स्ट है, संदिग्ध बालकों की शिक्षा में सबसे बड़ी चुनौती क्या होती है? उनके विशेष आवश्यकताओं को समझना, उपयुक्त शिक्षण पद्धतियों की खोज करना, यानी कि सी नंबर ऑप्शन जो होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखिए आप लोग को दिया हुआ है। देखिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न जाने से पहले देखिए Johar exam के द्वारा आप लोगों को नोट्स तैयार किया गया है, चाहे सोशियोलॉजी की बात करते हैं, चाहे साइकोलॉजी की बात करते हैं, चाहे होम साइंस की बात करते हैं, चाहे पेपर टू हिंदी की बात करते हैं, चाहे पेपर वन की बात करते हैं। ठीक है दोस्तों, ये नोट्स आप लोग के लिए बहुत ही रामबाण साबित होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आप लोग सारा प्रश्न यहीं से मिलने वाला है। ठीक है, क्योंकि दोस्तों जितने भी आप लोग को यहाँ पे नोट्स में इंक्लूड है, ठीक है, ये आप लोग सिलेबस से अकॉर्डिंग है, सिलेबस अकॉर्डिंग है तो आप लोग को जाहिर सी बात है इससे बाहर आप लोग कुछ भी पढ़ने का आवश्यकता नहीं है, है ना, यहीं से सारा प्रश्न आएगा। देखिए किसी भी एग्जामिनेशन को फोड़ना है, करेक्ट करना है, तो आप लोग को उसको सही स्टडी मटेरियल को पढ़ना आवश्यक है, जो सिलेबस में दिया उसको पढ़ना आवश्यक है। आप लोग में देखने को मिलेगा कि मार्केट में बहुत सारे आप लोग का नोट्स बुक वगैरह मिल जाता है, लेकिन उसमें देखिएगा कि बहुत एरर रहता है, बहुत ही आप लोग का देखिए ना कि मतलब सही प्रकार से नोट्स नहीं रहता है। देखिए किसी भी एग्जामिनेशन को करेक्ट करना है ना तो डायरेक्ट आप लोग एम सी क्यू मत चला जाइएगा, तो दिमाग एकदम इधर से उधर दही हो जाएगा। ठीक है, उसको पहले सही से स्टडी मटेरियल को पढ़िए। ठीक है, जो उसका पहले थ्योरी पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, थ्योरी नहीं पढ़िएगा और डायरेक्ट आप लोग चल जाइएगा एमसीक्यू में तो, तो दिमाग चकरा ही जाएगा। वही बात हो गया, लड़की देखे कि नहीं और चल गए डायरेक्ट बारात लेके, तो उससे क्या होगा, तो आप लोग समझदार ही हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग का भी सपना है, ड्रीम है, गोल है Jharkhand Mahila Supervisor में जाना और एक सीट पक्का करना, तो ये नोट्स आप लोगों फिर से बोल रहे हैं रामबाण साबित होने वाला है, ठीक है। क्योंकि ये सिलेबस के बेस्ड है और एक एक टॉपिकों के गहन अध्ययन करके, वो सारे शिक्षकों के और विश्लेषण करके, अध्ययन करके इस नोट्स को तैयार किया गया है, तो निश्चित ही रूप से आप लोग का यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। बशर्ते आप लोगों को पढ़ने की आवश्यकता है और जो भी Johar exam टीम के द्वारा आप लोग को बतलाया जाएगा वो आप लोग फॉलो करने की आवश्यकता है, तो आप लोग को हंड्रेड परसेंट आप लोग का सिलेक्शन होगा, ठीक है। बशर्ते पढ़ना होगा। सफलता भी उसी को प्राप्त होता है जो संघर्ष करता है, सोए हुए इंसान को कभी सफलता प्राप्त नहीं होता है, ठीक है। तो देखिए आप लोग को नोट्स कैसे प्राप्त करना है, तो देखिए आप लोग एक नंबर दिख रहा होगा eight seven eight nine one two five two two nine, इस नंबर पे आप लोग क्या करना है, टू हंड्रेड पेमेंट करना है। Then उसका स्क्रीनशॉट इसी नंबर पे डाल देना है। स्क्रीनशॉट डाल के आप लोग को बता देना है कि सर हमको सोशोलॉजी चाहिए, होम साइंस का चाहिए, साइकोलॉजी चाहिए, पेपर टू हिंदी चाहिए, पेपर वन का, जिसको भी चाहिए आप लोग बता दीजिएगा। एक सब्जेक्ट आप लोग का फी टू हंड्रेड है, ठीक है। उसके बाद आप लोग को Johar exam टीम के द्वारा आप लोग को दो मिनट के अंदर में आप लोग को नोट्स प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। और पीडीएफ फॉर्मेट ही मिलेगा, है ना। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आ गया कैसे करना है, नहीं करना है। तो then उसके बाद दोस्तों देखिए Johar exam टीम के द्वारा आप लोगों को देखिए टेस्ट सीरीज भी बनाया गया है, चाहे हम लोग पेपर वन की बात करते हैं, चाहे पेपर टू की बात करते हैं, चाहे पेपर थर्ड की बात करते हैं, ठीक है। किसी भी एग्जामिनेशन को करेक्ट करना है तो देखिए सही स्टडी मटेरियल के साथ साथ आप लोग को प्रैक्टिस भी करना ज़रूरी है, ठीक है। कम ही पढ़िए लेकिन अभ्यास करना ज़रूरी है, है ना। अभ्यास करने से क्या फ़ायदा मिलता है कि इसमें आप लोग को इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को पता चलता है, आप लोग दिमाग में क्वेश्चन छप जाएगा, ठीक है। जो आप एग्जामिनेशन में गलती करने वाले वो एग्जामिनेशन आप लोग टेस्ट सीरीज में ही गलत कर, कर लीजिएगा। यहाँ पे गलत कीजिएगा तो यहाँ पे कुछ दिक्कत नहीं होगा, आप बाद में इसको सुधार सकते हैं। लेकिन क्या आप लोग एग्जाम में गलती कीजिएगा तो क्या आपको उसको सुधार सकते हैं? बिल्कुल कभी नहीं सुधार सकते, जीवन भर पछताने को मिलेगा। क्योंकि आप सभी को पता होगा झारखंड में फॉर्म कितना लेट से निकलता है, एग्जाम मिशन कितना लेट से नहीं होता है, डेट पे डेट पे बढ़ता है। तो मेहनत करना है तो सही ढंग से करना है, नहीं तो मेहनत बेकार में समय बर्बाद नहीं करना है, ठीक है। और देखिए टेस्ट सीरीज देने से आप लोग का स्कोर में भी इजाफा हो और अपने आप को एक प्रकार की इसमें जांचने का अवसर भी मिलता है कि आप क्या पढ़े नहीं पढ़े, कौन सा पोर्शन आपका अच्छा है नहीं है। आप लोग तो पढ़ने का पढ़ लीजिएगा, लगेगा हम मेरा सब पोर्शन अच्छा ही, जब एग्जामिनेशन में चल जाइएगा तो लगेगा कि चारों ऑप्शन ही सही है, तो वो क्यों लगता है? क्योंकि प्रैक्टिस नहीं, अभ्यास नहीं। आप तो पूरा सिलेबस को खा गए हैं, कंप्लीट कर लिए हैं, पढ़ लिए हैं, लेकिन वही आपका प्रैक्टिस नहीं है, है ना। प्रैक्टिस बहुत ही ज़रूरी है। किसी भी एग्जामिनेशन को करना है, स्टडी, सही स्टडी मटेरियल के साथ साथ आपको प्रैक्टिस भी करना बहुत ही ज़रूरी है। जितना सिलेबस ज़रूरी है उतना आप लोग का क्या बोलते हैं, टेस्ट सीरीज भी, मॉक टेस्ट भी लगाना ज़रूरी। कोई भी सफलता प्राप्त किए हुए अभ्यर्थी पूछिएगा तो वो बताएगा मॉक टेस्ट आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लगाइएगा, तब सिलेक्शन होगा। अदरवाइज आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। ये कहीं, ये कोई मैट्रिक या इंटर या ग्रेजुएशन की एग्जामिनेशन नहीं है, है ना, कि आप जैसे तैसे पास कर लीजिएगा। इसमें आप गलती कीजिएगा उसका नंबर कट जाएगा। इसलिए आप लोग सोच समझ के भी आप लोग को टिक लगाने की आवश्यकता है, ठीक है ना। तो देखिए आप लोग के लिए और पेपर वन का टेस्ट सीरीज है, पेपर टू के लिए हिंदी, खोरठा, नागपुरी के लिए आप लोग को मिलेगा, ठीक है। पेपर थर्ड में देखिए सोशलॉजी हो गया, होम साइंस हो गया, साइकोलॉजी हो गया, इन सभी के लिए आप लोग को बना हुआ है। एक पेपर का आप लोग को प्राइस टू हंड्रेड रखा गया है। कितना रखा गया है? टू हंड्रेड रखा गया है, ठीक है। तो देखिए एक नंबर आप लोग दिख रहा होगा eight seven eight nine one two five two two nine. इस नंबर पे आप लोग क्या करना है, टू हंड्रेड, ठीक है, टू हंड्रेड पेमेंट करना है। Then उसके बाद स्क्रीनशॉट आप लोग को इसी नंबर पे, व्हाट्सअप नंबर पे डाल देना है। उसके बाद आप लोग को बता देना है कि सर हमको पेपर वन का चाहिए या फिर पेपर टू हिंदी, खोरठा, नागपुरी, जिसको भी चाहिए आप लोग बता सकते हैं। Then उसके बाद पेपर थर्ड में देखिए सोशलॉजी हो गया, होम साइंस हो गया, साइकोलॉजी हो गई, इन सभी के लिए जिसको भी चाहिए आप लोग कमेंट करके, कमेंट बोल रहे हैं, जब स्क्रीनशॉट डालिएगा उसमें मेंशन कर दीजिएगा। उसके बाद आप लोग को ग्रुप में Johar exam टीम के द्वारा आप लोग ऐड कर दिया जाएगा। उसके बाद आप लोग वहाँ से अपना मॉक टेस्ट दे सकते हैं और अपने आप में सुधार कर सकते हैं, अपने अंदर की गलतियों को सुधार सकते हैं और जो आप लोग का ड्रीम है, गोल है, सपना है, उसको आप लोग साकार कर सकते हैं, ठीक है ना। तो उम्मीद करते हैं ये आप लोग को समझ में आ गया होगा कैसे करना है, नहीं करना है। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ें, तो चलिए बढ़ते हैं। देखिए प्रतिभाशाली बच्चों को शिक्षण में किस प्रकार की विधियाँ सबसे अधिक प्रभावी होती है? सामान्य शिक्षण विधियाँ, व्यक्तिगत शिक्षण विधियाँ, समूह शिक्षण विधियाँ या फिर सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यक्तिगत शिक्षण विधियाँ। नेक्स्ट देखिए क्या दिया हुआ, संदिग्ध बालकों को शिक्षण में सबसे अधिक मददगार क्या होता है? विशेष शिक्षण विधियाँ, विशेष शिक्षण उपकरण, योग्य शिक्षक या फिर और डी उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न के हम लोग बढ़े। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग दिया हुआ है, प्रतिभाशाली बच्चों के लिए सबसे उपयुक्त पाठ्यक्रम कौन सा होता है? सामान्य पाठ्यक्रम, उन्नत पाठ्यक्रम, व्यक्तिगत अनुकूलित पाठ्यक्रम या फिर कोई भी नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? व्यक्तिगत अनुकूलित पाठ्यक्रम, यानी कि सी नंबर जो ऑप्शन होगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देखिए संदिग्ध बालकों के लिए विशेष शिक्षण विद्या क्यों आवश्यक होती है? उनकी विशेष आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सामान्य विद्या प्रभावी नहीं होती है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोनों, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए संदिग्ध बालकों को विशेष शिक्षण विधियाँ आवश्यक होती है इसलिए क्योंकि उनको आवश्यकता होती है विशेष चीज़ों की, ठीक है। सामान्य विद्या सही बात है, प्रभावी नहीं होता है, इसीलिए तो उसको स्पेशल शिक्षा दिया जाता है, है ना। नेक्स्ट है, देखिए नेक्स्ट में दिया हुआ प्रतिभाशाली बच्चों के विकास में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? परिवार का समर्थन, विद्यालय का सहयोग, ठीक है, सही है, दोनों बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसीलिए हम लोग डी डी बोल रहे हैं, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और दोस्तों लास्ट में आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग का पचास क्वेश्चन बताएंगे, ठीक है, पचास में आप लोग कितना सही होता है, ठीक है, उसके हिसाब से और आप लोग के लिए बेटर से बेटर कंटेंट लाने का प्रयास करेंगे ताकि आप लोग जो ड्रीम है, गोल है, उसको साकार कर सकें। देखिए इकतीस नंबर में आप लोग दिया हुआ है, संदिग्ध बालकों के मानसिक स्वास्थ्य के लिए कौन सी गतिविधियां महत्वपूर्ण है? शारीरिक व्यायाम, कला और संगीत, समाज सेवी या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट है, प्रतिभाशाली बच्चों में आत्म प्रेरणा कैसे विकसित की जा सकती है? प्रतियोगिताओं के माध्यम से, प्रोत्साहन और पुरस्कार देकर, उनकी रुचियों को प्रोत्साहित करके या फिर उपरोक्त सभी। जिसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। देखिए नेक्स्ट है, संदिग्ध बालकों के लिए शिक्षकों का कौन सा गुण सबसे महत्वपूर्ण होता है? धैर्य, समाज, सहानुभूति, उपयोग सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन या एक उपरोक्त सभी, यानी कि संदिग्ध बालकों के लिए धैर्य रखना बहुत ही जरूरी है, ठीक है, शिक्षक समझ होना बहुत जरूरी, सहानुभूति होना बहुत जरूरी है, यानी कि तीनों ये जो ऑप्शन है ये गुण उस शिक्षक में होना चाहिए। इस हिसाब से हम लोग का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट है, देखिए प्रतिभाशाली बच्चों के शिक्षण में कौन सी समस्या सबसे अधिक सामान्य होती है? उबाऊ पाठ्यक्रम, शिक्षण, शिक्षक का ध्यान, उपयुक्त संसाधनों की कमी या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट है, संदिग्ध बालकों के विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक है परिवार का समर्थन, विद्यालय का सहयोग, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। देखिए रिपीटेड क्वेश्चन हो गया है।
प्रतिभाशाली बच्चों के लिए विशेष शिक्षा कार्यक्रम क्यों आवश्यक है? उनकी विशेष क्षमताओं को विकसित करने के लिए सामान्य शिक्षा उनके लिए पर्याप्त नहीं होती है। और सी दोनों, इसलिए हम लोग का ये दोनों ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि दोनों ऑप्शन जरूरी है। नेक्स्ट है, संदिग्ध बालकों के लिए सबसे उपयुक्त पाठ्यक्रम कौन सा होता है? सामान्य पाठ्यक्रम, व्यक्तिगत अनुकूलित पाठ्यक्रम, उन्नत पाठ्यक्रम या फिर कोई भी नहीं। तो इसका राइट आंसर तो व्यक्तिगत अनुकूलित पाठ्यक्रम बहुत ही जरूरी है, ठीक है, इसीलिए बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, प्रतिभाशाली बच्चों में आत्मविश्वास कैसे विकसित किया जा सकता है? उनकी उपलब्धियों को पहचान कर, सकारात्मक प्रतिक्रिया देकर, उनकी क्षमताओं को प्रोत्साहित करके। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसको अभी कुछ देर पहले बताइए, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा। कितना जल्दी आप लोग भूल जाते हैं। देखिए, संदिग्ध बालकों की शिक्षा में सबसे बड़ी समस्या क्या होती है? उचित संसाधनों की कमी, योग्य शिक्षकों की कमी, उनकी विशेष आवश्यकताओं को समझना। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि उचित संसाधनों की कमी होता है, योग्य शिक्षकों की कमी होती है, उनकी विशेष आवश्यकताओं को समझ नहीं पाते हैं, इसलिए हम लोग का डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान से नहीं देखते हैं, फटाक से आप लोग कमेंट करके बता देना चाहिए था। प्रतिभाशाली बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य के लिए कौन सी गतिविधियां महत्वपूर्ण है? शारीरिक व्यायाम, कला और संगीत, समाज सेवा। देखिए ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, डी नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आप लोग का, अ, दो चार प्रश्न आप लोग रिपीटेड देखने को मिलेगा, ठीक है। देखिए, संदिग्ध बालकों में आत्मसंवेदना कैसे विकसित की जा सकती? सकारात्मक प्रतिक्रिया देकर, उच्च अपेक्षाएं रखकर, आलोचना करके या फिर सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, यानी कि सकारात्मक प्रतिक्रिया देकर। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रतिभाशाली बच्चों के नैतिक विकास को प्रोत्साहित करने के लिए कौन सी विधियां प्रभावी है? नैतिक शिक्षा, रोल मॉडल का प्रदर्शन, नैतिक चर्चा या फिर डी सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट है, संधि संदिग्ध बालकों के व्यवहार में सुधार के लिए सबसे अधिक प्रभावी क्या होता है? सकारात्मक प्रोत्साहन, नकारात्मक प्रोत्साहन, अनुशासनात्मक कार्रवाई या फिर डी सभी। जिसका राइट आंसर हो जाएगा सकारात्मक प्रोत्साहन। नेक्स्ट है, प्रतिभाशाली बच्चों के विकास के साथ काम करते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? उनकी रुचियों को समझना, उनकी क्षमताओं को प्रोत्साहित करना, उन्हें चुनौतीपूर्ण कार्य देना या फिर उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि उनकी रुचियों को समझना होगा, उनकी क्षमताओं को प्रोत्साहित करना होगा, उन्हें चुनौतीपूर्ण कार्य देना होगा। नेक्स्ट है, संदिग्ध बालकों के लिए विशेष शिक्षा कार्यक्रम क्यों आवश्यक है? उनकी विशेष आवश्यकता को पूरा करने के समय शिक्षा के लिए पर्याप्त नहीं है। इसका सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। देखिए दो दो तीन बार रिपीट हो गया है। नेक्स्ट है, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। प्रतिभाशाली बच्चों के शिक्षण में सबसे बड़ी समस्या क्या होती है? उबाऊ पाठ्यक्रम, शिक्षक का ध्यान, उपयुक्त संसाधनों की कमी, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग को दिया हुआ है, संदिग्ध बालकों के मानसिक स्वास्थ्य के लिए कौन सी गतिविधियां महत्वपूर्ण हैं? शारीरिक व्यायाम, कला और संगीत, समाज सेवा, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ये भी आप लोग को रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, प्रतिभाशाली बच्चों में आत्म प्रेरणा कैसे विकसित होती है? प्रतियोगिताओं के माध्यम से प्रोत्साहन और पुरस्कार देकर, उनकी रुचियों को प्रोत्साहित करके, या फिर डी उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि उपरोक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोगों को दिया हुआ है, संदिग्ध बालकों के लिए शिक्षकों कौन सा गुण सबसे महत्वपूर्ण होता है? धैर्य, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन, समझ, सहानुभूति, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए आप लोग दिया हुआ है, प्रतिभाशाली बच्चों के विकास में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? परिवार का समर्थन, विद्यालय का सहयोग, दोनों। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, दो से तीन बार ये रिपीट किए हैं, ठीक है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं सेशन आप लोग के लिए हेल्पफुल हो रहा होगा। हेल्पफुल हो रहा होगा दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जितने भी तैयारी करने वाले कैंडिडेट होंगे सभी के पास वीडियो पहुंच सके और सभी लोग इसका फ़ायदा उठा सके, ठीक है। और दोस्तों ये क्लास आप लोग कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, ख़राब लग रहा है, बुरा लग रहा है, समझ में आ रहा है कि नहीं यार, जो भी आप लोग को मन में और क्वेश्चन होगा वो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आप लोग के लिए और बेटर से बेटर कंटेंट लाने का प्रयास किया जाएगा। और आप लोग जो सपना है, ड्रीम है, गोल है, Jharkhand Mahila Supervisor एक सीट पक्का करना, उसको साकार करने के लिए भरपूर Johar Exam टीम के द्वारा कोशिश किया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को भी आ, कोशिश करना है, ठीक है। और अभी तक आप लोग Johar Exam को सब्सक्राइब नहीं कर लिए होंगे, सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी इसी प्रकार का वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जोहार।